हेलो बच्चों, हम बात इंटीग्रल की कर रहे थे, जिसमें दूसरी एक्सरसाइज NCERT की 7.2 एक्सरसाइज की हमने 13 क्वेश्चन बता दिए हैं, उसका वीडियो आपके डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है और इंटीग्रल का जो इंट्रोडक्शन पार्ट है उसका भी डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है, उसको देख लीजिएगा। आज हम बात 14 क्वेश्चन से और आगे बात करने जा रहे हैं। देखिए 7.2 एक्सरसाइज NCERT exercise 7.2 का 14 क्वेश्चन देखिए। देखिए इंटीग्रल का मेथड क्या बताया गया कि इंटीग्रल का मतलब होता है as it is formula based अगर क्वेश्चन होगा तो हम अप्लाई कर देंगे। अगर जिसका इंटीग्रल नहीं होता है, नहीं होता है उसका, फिर उसको आपको कुछ एज्यूम करना पड़ता है। शर्त यह है कि उसका जो डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। तो इंटीग्रल की जानकारी के लिए सबसे पहले आपका इंटीग्रल डिफरेंशिएशन क्लियर होना चाहिए, ठीक है। वो वाला क्लियर नहीं कि दिमाग से क्लियर है, नहीं नहीं नहीं, क्लियर होना चाहिए, ठीक है। जैसे 14 क्वेश्चन कहता है कि भाई इंटीग्रेट करिए 1 upon x log x to power m dx। देखिए अब हमने कहा भाई डायरेक्ट फॉर्मूला किसका होता है, आप कहेंगे वन अपान एक्स का इंटीग्रल तो होता है, लेकिन गड़बड़ कौन कर रहा है, जो गड़बड़ करता है उसी को टी माना जाता है। तो हमको दिख रहा है कि लॉग एक्स गड़बड़ कर रहा है जिसका इंटीग्रल नहीं होता, तो हमने क्या किया, इसको आई एज्यूम कर लेंगे कि हमने क्या किया कि इस लॉग एक्स को हमने एज्यूम कर लिया टी। फिर क्या करते हैं, चूंकि आपने इसको टी एज्यूम कर लिया है तो सिस्टम ये है कि पूरा का पूरा सिस्टम टी में हो जाना चाहिए। तो इसको डिफ्रेंशिएट करिए तो लॉग एक्स का differentiation one upon x d x is equal to t का डी टी। तो जहां डी एक्स आएगा वहां क्या लिखेंगे, एक्स डी टी। अब यहां पर डी एक्स की वैल्यू रखिएगा, आपने इसको कुछ एज्यूम नहीं किया फिलहाल, ठीक है। तो हम देख रहे हैं so I is equal to integral d x क्या हो गया, x d t upon x, इसको हमने कुछ माना नहीं था और इसको माना था टी, तो हो जाएगा t to power m, x x cut गया। अब देखिए पूरा सिस्टम टी में कन्वर्ट हो गया, तो इसको जब लिखेंगे तो आएगा t to power minus m d t. अब इसका इंटीग्रल हमको आता है t to power minus m plus one upon minus m plus one plus c, t का मान रख दो तो क्या आएगा, टी का मान है log x to power one minus m कर दो, one minus m plus c. तो इस प्रकार से हम इसको इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। <clears throat> इसको नोट कर लीजिए।
इसके बाद आते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन में। इसको वीडियो पॉज करके इसको पहले अपने आप लगाइएगा, जब आपको लगे कि नहीं भाई दिक्कत कर रहा है तब आप वीडियो देखिएगा, ठीक है। फिफ्टीन क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिफ्टीन कह रहा है x upon nine minus four x square. Fifteen question, I is equal to x upon nine minus four x square d x. देखिए हम नीचे वाली चीज को देखें भाई, देखिए जो आपके इंटीग्रल है उसमें डिनोमिनेटर का कोई इंटीग्रल नहीं है, एक केवल है वन अपान एक्स और सब चीज न्यूमरेटर में होनी चाहिए। फिलहाल इस एक्सरसाइज तक, आगे तो फॉर्मूले बताए जाएंगे। इसको दिख रहा है कि भाई ये गड़बड़ कर रहा है, इसको t मान लें तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स है जो कि ऊपर प्रेजेंट है। t मानने के पहले आपके दिमाग में क्विक ये आना चाहिए कि इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। तो आपने देखा इसमें किसको t मानेंगे, nine minus four x square को t मानिए, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, minus eight x d x is equal to d t. <clears throat> देखिए या तो डी एक्स निकाल लो या डायरेक्ट एक्स डी एक्स निकाल लो, तो हम एक्स डी एक्स निकाल ले रहे हैं। X d x is equal to minus d t upon eight रख दो यहाँ पर। So I is equal to ऊपर हो गया minus d t upon eight, नीचे हो गया t, minus one upon eight बाहर, और वन अपान टी का इंटीग्रल क्या होता है, log t mod plus c, t का मान रख दो तो minus one upon eight log mod nine minus four x square plus c. तो इस प्रकार से हम ये फिफ्टींथ क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। <clears throat> नोट करिए। अब आते हैं सिक्सटींथ क्वेश्चन में। सिक्सटीन कह रहा है e to power two x plus three, I is equal to integral e to power two x plus three d x. एक चीज की आपको छूट दी गई है, अगर x की जगह ए एक्स प्लस बी हो तो इसको वन अपान ए बाहर लिख सकते हैं, लेकिन ये छूट तब दी गई है जब कोई और इंटीग्रल आप लगा रहे हो और यहां पर अप्लाई करना हो ये फॉर्मूला, यह डायरेक्ट बीच में आ गया। अगर केवल इसी का करना है तो आपको शो करना पड़ेगा। तो हमने कहा भाई मेरे पास ई टू पावर एक्स का इंटीग्रल होता है, x की जगह कुछ और होगा तो उसको t मानेंगे, शर्त कि उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। इसको t मान लिया हमने, हमने क्या किया टू एक्स प्लस थ्री को t माना, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो two d x is equal to d t, तो जहां डी एक्स आएगा वहां लिखेंगे डी टी बाई टू, रख दो यहां पर। So I is equal to e to power t into d t by two, one by two बाहर कर दो, और ई टू पावर टी का integral e to power t, t का मान रख दो उठा करके, तो one upon two e to power two x plus three plus c. इस एक्सरसाइज के उठाने के पहले जो इंट्रोडक्शन ऑफ इंटीग्रल वो जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। ये आपका सिक्सटींथ क्वेश्चन है। अब आते हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन में। <clears throat> इंटीग्रल टफ नहीं है। इंटीग्रल में एक खासियत यह है कि इंटीग्रेबल हो जाएगा तभी इंटीग्रल होगा। मतलब जैसे डिफ्रेंसिएशन में है, कोई भी चीज़ को टी मानेंगे, यहाँ ऐसा नहीं चलेगा। सेवनटीन्थ क्वेश्चन कह रहा है I is equal to integral x upon e to power x square. देखिए सबसे पहले दिक्कत तो डिनोमिनेटर करता है, तो ये मालूम है कि डिनोमिनेटर को कुछ देखना पड़ेगा। <clears throat> इसमें ये एक्स स्क्वायर होना चाहिए, ऐसा करो इसको ऊपर शिफ्ट कर दो तो e to power minus x square d x हो जाएगा, इंटू एक्स डी एक्स हो जाएगा। तो ऐसा करते हैं ई की पावर में जो भी है उसको टी मान लीजिए, माइनस का लफड़ा भी खत्म कर दो, माइनस एक्स स्क्वायर को टी मान लो, तो इसका differentiation minus two x d x is equal to d t. क्योंकि आपके पास एक्स डी एक्स यहाँ पर है तो डायरेक्ट आप चाहो तो डी एक्स निकाल लो और चाहे आप एक्स डी एक्स निकाल लो, दोनों बातें बराबर हैं। अगर डी एक्स निकालोगे तो अपान में एक्स आएगा जो ये कैंसिल कर देगा, दोनों बातें आप कर सकते हैं। सो रख दो उठा करके, I is equal to integral e to power t into minus बाहर कर दो, d t by two, one by two भी बाहर कर दो, और ई टू पावर टी का ई टू पावर टी होता है प्लस सी, टी का मान रख दो minus one upon two e to power minus x square plus c. चाहे तो इसको अपान में लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसी प्रकार से एटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। एटीन्थ कह रहा है I is equal to, I जानबूझ कर मानते हैं, इसका कारण आगे पता चलेगा आपको, e to power tan inverse x upon one plus x square. अब आप कहेंगे भाई आप तो फंस गए, आपने कहा डिनोमिनेटर दिक्कत क्रिएट करता है, तो क्या डिनोमिनेटर को टी मानोगे? जी नहीं, डिनोमिनेटर दिक्कत क्रिएट करता है तो दो तरीके से आप डिनोमिनेटर को हटा सकते हैं, या तो कोई ऐसी चीज जिसका डिफरेंशिएशन ऑलरेडी डिनोमिनेटर में दिया हुआ है, या जो दिक्कत क्रिएट करे। देखिए हमारे पास ई टू पावर एक्स का डिफरेंशिएशन होता है, एक्स की जगह लिखा है टेन इनवर्स एक्स, एक्स की जगह जो लिखा हो उसको टी मानते हैं। तो आप किसको टी मानेंगे? टेन इनवर्स एक्स को टी मानेंगे। मान लेते हैं tan inverse x is equal to t, तो इसका differentiation one upon one plus x square d x is equal to d t. तो चाहे तो डी एक्स निकाल लो, one plus x square d t रख दो। So I is equal to ये ई टू पावर टी, ये one plus x square d t upon one plus x square, ये कैंसिल हो जाएगा, और ई टू पावर टी का इंटीग्रल हम जानते हैं ई टू पावर टी होता है, प्लस सी, टी का मान रख दो e to power tan inverse x plus c. तो इस प्रकार से हम इसको निकालेंगे। समझ में आ रहा होगा, डिफ्रेंसिएशन का आपका क्लियर हो जाएगा, तभी आप इसको समझ पाएंगे। ठीक है, आगे देखिए नाइनटीन क्वेश्चन, इसको नोट कर लीजिए, समझ के नोट करिएगा।
ये NCERT second exercise 7.2, इसके पहले के क्वेश्चन हम वीडियो बना चुके हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको देख लीजिएगा। ठीक है, अब आते हैं nineteenth question. I is equal to integral e to power two x minus one upon e to power two x plus one d x. अब एक लफड़ा, हम किसको टी माने, क्योंकि यहां पर इसका डिफ्रेंसिएशन भी प्रेजेंट तो है, आधा आधा प्रेजेंट है। हम अगर इसको टी माने तो इसका डिफ्रेंसिएशन ये गड़बड़ करेगा वन, तो इसमें एक टेक्निक लगानी पड़ेगी, ऊपर नीचे ई टू पावर एक्स से डिवाइड कर दो, तो ऊपर क्या आ जाएगा e to power x minus e to power minus x upon e to power x plus e to power minus x. इसको हमने डिवाइड कर दिया। अब डिनोमिनेटर को टी मानिए, क्योंकि दिक्कत डिनोमिनेटर ही क्रिएट करता है, या तो न्यूमरेटर में कोई ऐसी चीज हो जिसको टी मानने पर उसका डिफरेंशिएशन डिनोमिनेटर में लिखा हो, इसको टी मान लो, let e to power x plus e to power minus x को टी मानेंगे, इसका क्या होता है differentiation, e to power x minus e to power minus x d x is equal to d t. ये पूरी चीज देखो ऊपर लिखी है, पूरी डी टी हो जाएगी, रख दो उठा करके। So I is equal to ऊपर हो जाएगा डी टी, नीचे हो जाएगा टी, और इसका इंटीग्रल क्या होगा, log t plus c, t का मान रख दो तो log mod e to power x plus e to power minus x plus c. इसमें दो बातें कर सकते हैं आप, इसको अपान में ले सकते हैं, इसको एलसीएम ले सकते हैं, लॉग एम अपान एन का फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, यही आंसर है, और करने की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर इसको टी मानने से डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होता, हो तो रहा है यहां पर, लेकिन ये वन गड़बड़ कर रहा था ना। जैसे जो अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी क्वेश्चन, जरा देखिए ध्यान से, बिल्कुल सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है। E to power two x minus e to power minus two x, e to power two x minus e to power minus two x upon e to power two x plus e to power minus two x. देखिए अगर इसको टी माने तो इसका नहीं, यहाँ प्लस है, इसका डिफरेंशिएशन पूरा का पूरा प्रेजेंट है ऊपर, तो यहां पर डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। तो मान लीजिए let e to power x e to power two x plus e to power minus two x को टी मान लीजिए डिनोमिनेटर को, तो इसका क्या होता है two e to power two x minus two e to power minus two x d x is equal to d t. Two common ले लीजिएगा। देखिए आपके पास ऊपर क्या लिखा हुआ है, ऊपर लिखा है e to power two x minus e to power two x d x, तो यही लिख दो पूरा, e to power two x minus e to power minus two x d x is equal to d t. और इस टू को अगले स्टेप में हटाओगे, यहां अपान में कर दोगे, रख दो उठा करके, So I is equal to ऊपर हो गया d t by two upon t, one by two बाहर कर दो, इसका इंटीग्रल क्या होता है लॉग टी, टी का मान रख दो प्लस सी, तो one by two log mod e to power two x plus e to power minus two x plus c, इस प्रकार से इसको लगा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत जल्दी बता रहे हैं क्योंकि डिफ्रेंसिएशन आपको आता है, बड़ी टेक्निकल चीजें यहाँ नहीं है। ठीक है, डिफ्रेंसिएशन बार बार हम कह रहे हैं क्लियर होना चाहिए। ठीक है, ना हो तो पहले वो वाला वीडियो मेरा पड़ा हुआ है, उसको देख लीजिएगा। देखिए इसके बाद आते हैं twenty first question number, twenty first, I is equal to integral tan square two x minus three. अब एक लफड़ा, अब आप कहेंगे इसको टी मान लीजिए, मान सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो जब इसको टी मान लेंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका टेन स्क्वायर टी में, और टेन स्क्वायर का इंटीग्रल नहीं होता। तो जब कहीं इंटीग्रल नहीं होता, हमने कहा भाई जिसका इंटीग्रल ना हो उसको टी मान लो, लेकिन टी मानते वक्त ये तो देखो ना कि भाई उसका डिफ्रेंसिएशन तो उसका इंटीग्रल होना चाहिए ना, उसका डिफ्रेंसिएशन तो यहाँ तो लफड़ा है, कोई कुछ और है ही नहीं। टेन स्क्वायर का एक रिश्तेदार है सेक स्क्वायर, जिसका इंटीग्रल होता है। तो आप ऐसा करो, इसको आप सेक स्क्वायर में पहले कन्वर्ट कर लो या तो टी मानने के बाद कन्वर्ट कर लो, दोनों बातें सही हैं। इसको पहले टी मान लो तब कन्वर्ट करो, तब भी बात सही है, और अगर पहले सेक स्क्वायर में कन्वर्ट कर लो तब भी ठीक है। और आप जानते हैं one plus tan square theta is equal to sec square theta होता है। One plus tan square theta is equal to sec square theta होता है। तो जहां पर टेन स्क्वायर थीटा है वहां sec square theta minus one लिख सकते हैं, और सेक स्क्वायर का इंटीग्रल होता है, ये हम जानते हैं। ठीक है, तो इसको क्या लिखेंगे हम, इसको लिखेंगे सेक स्क्वायर थीटा बोले तो टू एक्स माइनस थ्री और माइनस वन और डी एक्स। ये आइडेंटिटी आपने यहां पर इस्तेमाल की है। तो इसको अलग अलग कर दो, sec square two x minus three d x अलग कर दिया और वन डी एक्स अलग कर दिया। अब हमको मालूम है कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल मालूम है, एक्स की जगह अगर ए एक्स प्लस बी है तो उसको वन अपान ए कर सकते हैं। तो आप चाहो तो यहाँ डायरेक्ट वन अपान टू बाहर कर सकते हो। और सेक स्क्वायर का इंटीग्रल क्या होता है, टेन, तो tan two x minus three और माइनस वन का एक्स प्लस सी, डायरेक्ट भी कर सकते हो, इसको टी मान करके भी लगा सकते हो। ठीक है, दोनों तरीके से आप इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं। ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन देखिए जरा, ट्वेंटी सेकेंड है sec square Twenty second, I is equal to sec square seven minus four x, sec square seven minus four x d x. आपको मालूम है सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल हम बता चुके हैं, इस और दिक्कत कर रहा है seven minus four x, x की जगह कुछ और लिखा हो उसको टी मानते हैं। तो हमने क्या किया यहां पर, let seven minus four x को टी माना, तो minus four d x is equal to d t. अब आप कहेंगे आपने यहां क्यों नहीं टी माना, कहीं कहीं डायरेक्ट बता देते हैं, कहीं कहीं मान लेते हैं, दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो जहां डी एक्स है वहां क्या लिखेंगे, minus d t by four रख दो उठाकर यहां पर। So I is equal to ये हो जाएगा सेक स्क्वायर टी और ये minus d t by four, तो माइनस वन बाई फोर बाहर और सेक स्क्वायर का इंटीग्रल टेन टी होता है, टी का मान रख दो तो minus one upon four tan t बोले तो seven minus four x plus c. ये है आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन नंबर, नोट कर लीजिए इसको समझ के। नोट का मतलब ये नहीं होता है कि आप बस नोट्स बना रहे हैं अपने, नोट्स तो कहीं भी सोल्यूशन दिया होगा, कहीं भी आप अप्लाई करके नोट कर सकते हैं, लेकिन समझ के करना पड़ेगा कि ऐसा क्यों किया। सबसे पहली क्वेश्चन यह होगा कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मेरे पास इस चीज का इंटीग्रल दिया है, इसकी जगह ये होना चाहिए, ये दिया है इसलिए टी मान रहे हैं। ये आपको अपने आप से क्रॉस क्वेश्चनिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन देखिए, twenty third, I is equal to integral sine inverse x upon under root one minus x square d x. साफ साफ दिख रहा है कि साइन इनवर्स का इंटीग्रल नहीं होता, पहली बात तो इसका इंटीग्रल नहीं होता, तो जिसका इंटीग्रल नहीं होता तो मजबूरी में उसको टी मानना पड़ेगा, और इसका डिफरेंशिएशन ये होता है जो कि दिया है, मान लीजिए। तो let sine inverse x is equal to t, इसका one upon under root one minus x square d x is equal to d t, तो जहां डी एक्स है वहां क्या लिखेंगे, under root one minus x square d t रख दो। So I is equal to, इसको टी माना है, इसको कुछ माना नहीं है आपने, और ये हो जाएगा root one minus x square d t, cut गया। और टी का इंटीग्रल क्या होगा, t square by two plus c, t का मान रख दो, <coughs> साइन इनवर्स एक्स का whole square by two plus c. Twenty fourth question number, twenty fourth कह रहा है I is equal to integral two cos x minus three sine x upon four cos six cos x plus four sine x. देखिए कांस्टेंट कोई दिक्कत क्रिएट नहीं करता, अगर कहीं कॉमन है आप नीचे वाली चीज को टी मानो, इसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट है, बस मान लीजिए let six cos x plus four sine x is equal to t. आपने कहा कहाँ प्रेजेंट है भाई, वहां तो सिक्स नहीं लिखा, अरे कॉमन ले लेंगे टू, बाद में कॉमन ले लेंगे, लेना हो ले लो, टू कॉमन ले लो, यहाँ थ्री बचेगा, बाद में कॉमन लेते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करो तो minus six sine x, cos x का डिफ्रेंशिएशन साइन एक्स होता है माइनस का, और plus four cos x d x is equal to d t. देखो ऊपर आपको लिखा तो वही चीज है, यहां से टू कॉमन लेना पड़ेगा, तो यहां क्या बचेगा two cos x minus three sine x d x is equal to d t. साफ साफ देखिए ऊपर पूरी चीज लिखी हुई है, two cos x minus three sine x d x लिखा हुआ है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको d t by two, two हटाइए और यहाँ अपान में कर दीजिए, ऐसे मत हटाइएगा, अगले स्टेप में हटाएंगे, रख दो उठा करके। So I is equal to ऊपर हो गया d t by two, two बाहर कर दो, अपान टी, इसका इंटीग्रल कर दो, log t plus c, t का मान रख दो one by two log t बोले तो टी आएगा आपका six cos x plus four sine x. Log में मॉड इसलिए लगाते हैं कि निगेटिव लॉग अनडिफाइंड होता है, इसलिए लॉग हमेशा पॉजिटिव लेते हैं, इसलिए मॉड लगा दी जाती है कि निगेटिव वैल्यू यहां पर नहीं आनी चाहिए। ठीक है, ये आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन नंबर है, नोट कर लीजिए इसको। अब आते हैं twenty fifth question number. Question number twenty fifth, I is equal to integral. Twenty fifth कहता है one upon cos square x into one minus tan x का होल स्क्वायर। देखिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा आपको, दिक्कत कॉस स्क्वायर इतना नहीं कर रहा है जितना टेन कर रहा है, क्योंकि एक तो होल स्क्वायर लिखा हुआ है, अगर मैं इसको टी मानता हूं तो टेन का डिफ्रेंसिएशन होता है सेक स्क्वायर एक्स, वो प्रेजेंट दिख रहा है हमको। अगर ध्यान से देखें तो one upon cos square x को हम लिख सकते हैं सेक स्क्वायर एक्स, और नीचे लिखा है वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स, तो आप इसको टी मान सकते हैं, इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है। मान लो let one minus tan x is equal to t, तो इसका क्या हो जाएगा minus sec square x d x is equal to d t, और ऊपर sec square x d x लिखा हुआ है, तो यहां से आप निकाल सकते हैं कि sec square x d x is equal to minus d t, रख दो हटा के। So I is equal to ऊपर हो जाएगा माइनस बाहर कर दो, d t upon t square. अब इसको लॉग टी स्क्वायर मत कर देना क्योंकि लॉग में केवल वन अपान एक्स होना चाहिए, इस पावर को ऊपर शिफ्ट कर दो, t to power minus two d t, इसको इंटीग्रेट कर दो तो क्या आएगा, माइनस टी की power minus two plus one upon minus two plus one और प्लस सी। देखो ये माइनस वन आएगा, ये माइनस वन इसको प्लस कर देगा तो ये बचेगा टी की power minus one plus c, इसलिए वन अपान टी हो जाएगा। सी का मान रख दो, टी का मान, टी की वैल्यू क्या है, one minus tan x plus c. इसको ऊपर भी लिख सकते हैं इनवर्स में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद आते हैं 26 क्वेश्चन नंबर, इसको नोट कर लीजिएगा। 26, I is equal to integral cos under root x upon under root x. दिक्कत आपने कहा बार बार कहते हो डिनोमिनेटर, जी नहीं, न्यूमरेटर में भी एक दिक्कत यहां पर है कि मेरे पास इंटीग्रल कॉस एक्स का है और यहां कॉस रूट एक्स है, यानी एक्स की जगह कुछ और होगा तो उसको टी मानेंगे, शर्त यह है कि उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। तो अब इसको टी मान ही ले रहे हैं, लेट रूट एक्स को टी मान लेते हैं, तो इसका differentiation one upon two root x, अब ये नहीं कहना कहां से आया, d x is equal to d t, तो जहां पर डी एक्स है वहां लिखेंगे two root x d t, रख दो उठा करके। So I is equal to, इसको आपने टी माना है, ये two root x d t हो जाएगा, नीचे रूट एक्स है, रूट एक्स कैंसिल हो गया, टू बाहर हो गया, टी का integral t square by two plus c, two two cut गया, टी का मान रख दो, रूट एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी यानी एक्स प्लस सी। तो ये आपके 26 तक क्वेश्चन हैं, ये लगा लीजिएगा। Next in the next video. Okay, thank you.